Kashmiri अलगाववादी नेता यासीन मलिक को जो है फांसी की सजा की मांग वाली याचिका पर दिल्ली हाईकोर्ट में सुनवाई हुई है। इस बीच NIA पर पक्ष रख रहे सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने यासीन को तुलना अलकायदा सरगना रहे ओसामा बिन लादेन से कर दी है। मेहता ने कहा कि अगर ओसामा इस कोर्ट में होता तो उसे भी बचने का मौका मिल जाता। शायद इस मामले में अमेरिका सही था। हालाँकि कोर्ट ने यासीन को 9 अगस्त को पेश होने के लिए कहा है। 2022 में NIA कोर्ट ने यूएपीए और देश के खिलाफ युद्ध छेड़ने के आरोप में यासीन को उम्र कैद की सजा सुनाई थी। वहीं यासीन ने अपना गुनाह भी कबूल कर लिया था। सुनवाई के दौरान एसजी तुषार मेहता ने मलिक को तुलना ओसामा बिन लादेन से कर दी थी। वहीं मेहता बोले कि अगर लादेन भी किसी केस में भारतीय अदालतों में होता तो उसे भी बहस करने का मौका मिल ही जाता। मुझे लगता है कि इस मामले में अमेरिका ने एकदम सही फैसला लिया है। हालाँकि कोर्ट ने मेहता को फटकार लगाते हुए कहा कि दोनों की कोई तुलना नहीं की जा सकती, क्योंकि ओसामा दुनिया की किसी भी अदालत में नहीं गया। वहीं जस्टिस मृदुल ने कहा कि अदालतों को विदेशी मामलों से जुड़े मसलों पर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। इससे पहले सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने NIA की तरफ से कहा कि अगर हर अपराधी अपना दोष स्वीकार कर लेगा तो फिर उन्हें केवल आजीवन कारावास मिलेगा, मृत्युदंड नहीं। ऐसा ना करना न्याय की विफलता होगी, क्योंकि आईपीसी की धारा 121 में भी भारत सरकार के खिलाफ युद्ध छेड़ने पर मौत की सजा का प्रावधान है। यदि ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस नहीं है, यहाँ कोई लगातार शस्त्र विद्रोही या फिर सेना के लोगों को हत्या और अत्याधिक की वकालत कर रहा है, तो ये भी कोई रेयर ऑफ रेयर केस में से आ सकता है।